अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं slaai ktai यूट्यूब channel. तो आज की वीडियो sleeves की कटिंग पर है कि हम किस तरह से परफेक्ट sleeves की कटिंग कर सकते हैं। तो ये देखें, इस तरह से मेरे पास ये sleeves का फैब्रिक है, ये दोनों sleeves हैं मेरे पास। इस तरह से मैंने रखा हुआ है, इनका सेंटर मार्क करते हुए ये देखें इस तरह से इनका सेंटर निकाल लेना है आपने और इनको हम सेंटर से कटिंग कर लेंगे। तो ये देखें इस तरह से ये दोनों sleeves हमारे सेपरेट हो चुके हैं। तो यहाँ से हम इसको इस तरह से सेंटर करेंगे, उल्टी साइड से हमने इसको फोल्ड करना है। इसी तरह से दूसरे स्लीव को भी हम सेंटर से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर रखेंगे। तो sleeves को इस तरह से फोल्ड करते हुए और इनका सेंटर निकालते हुए आपने डिजाइनिंग का खास ख्याल रखना है। तो ये खुली साइड जो है ये आपने अपनी साइड पे रखनी है इस तरह से। फ्रंट की साइड से आपने बॉर्डर को मैच करके रखना होता है। अगर आपका ऊपर की साइड पे फैब्रिक एक्स्ट्रा हो जाता है तो उसका इतना इशू नहीं होता क्योंकि वो कटिंग में चला जाता है। तो मार्किंग में सबसे पहले हम अपनी लेंथ मार्क करेंगे, जितनी हमें टोटल लेंथ चाहिए उसमें वन इंच एक्स्ट्रा रखते हुए हम मार्किंग करेंगे। मेरे sleeves की टोटल लेंथ जो है वो 19 इंचेस है। तो इस फैब्रिक की जो टोटल लेंथ है वो 20 इंचेस है। तो 19 इंचेस मुझे तैयार चाहिए तो 1 इंच इसमें एक्स्ट्रा जाएगा, इसलिए यहाँ से इसकी कोई कटिंग नहीं होगी, इसी पर ही हमने मार्किंग करनी है। उसके बाद हमने यहाँ पे अपने शोल्डर का मार्क करना होता है। तो sleeves का शोल्डर मार्क करने के लिए हमारे पास चेस्ट का जितना मार्क होता है उसको हम 5 से डिवाइड करते हैं और जो आंसर आएगा उसको हम यहाँ पे मार्क करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे 3 इंच डाउन मार्क करेंगे। तो यहाँ से हमने अपने बॉटम के लिए मार्क करना है। तो यहाँ पे 6.5 इंच पे मैं बॉटम के लिए मार्क करूँगी। यहाँ पे हमने अपना शोल्डर का मार्क करना है तो यहाँ पे 8 पे मार्क करूँगी। ये देखें इस तरह से 8 पे मार्क कर लिया है और 1 इंच हमने यहाँ पे मार्जिन के लिए रखना है। तो ये देखें इस तरह से ये हमारा मार्जिन के लिए है। अब ये वाले पॉइंट को और 6.5 वाले पॉइंट को हमने इस तरह से ज्वाइन कर लेना है। देखें इस तरह से लाइन ड्रॉ कर ली है और यहाँ से ये हमारी लाइन जो है ये मार्जिन के लिए है, इसको भी इस तरह से सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से हमने इसको राउंड शेप देनी है, तो यहाँ से हम इसको राउंड शेप देंगे इस तरह से। तो इस तरह से हमारे sleeves की मार्किंग हो चुकी है। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ से इस तरह से हमने जैसे इसकी कटिंग की है यहाँ से स्ट्रेट जाएगा और यहाँ से इसको इस तरह से राउंड करते हुए कटिंग करेंगे। ये देखें इस तरह से हमारे sleeves की कटिंग हो गई है। यहाँ सेंटर पे हमने कट करना है और ये जो हमारा मार्क है यहाँ पे भी कट करेंगे। तो इस तरह से हमारे sleeves की कटिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।